दोस्तों नमस्कार, स्वागत है, welcome back to my vlog. <laughs> एक बार फिर हाजिर हूं मैं, और आज मैं अपनी स्टोरी नहीं सुनाऊंगी। आज हम बात करेंगे elvish Yadav की। elvish Yadav कल से बहुत ट्रेंड कर रहे हैं, बल्कि दो तीन दिन से ट्रेंड कर रहे हैं। वैसे तो ट्रेंड करने वाला बंदा ही है elvish Yadav, लेकिन अभी फिलहाल काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा है। आखिर क्या हुआ, ऐसा कौन सा कलेश हो गया, आखिर ऐसी क्या बात हो गई कि भैया elvish Yadav चार पांच लड़कों को लेकर घुसते हैं, एक, एक, एक जगह में जाते हैं, मतलब एक शॉप है या घर है या रूम है, उसमें जाते हैं और अचानक ही वहां पर बैठे हुए एक लड़के को कूट डालते हैं। दनादन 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 लगा पड़े ठाए ठाए डिशुम डिशुम करके कूट डाला, ऊपर से माँ बहन तेरी ये वो वो फलाना ढिमकाना सब कर डाला। फिर क्या हुआ, तो elvish Yadav की गुंडागर्दी का ये जो वीडियो वायरल हो रहा है दोस्तों, इस पर करेंगे बात। वीडियो वायरल हो गया, कलेश मच गया, छीछा लेदर मच गई भयंकर तरीके से। डिमांड होने लगी है कि एल्विश को अरेस्ट करो, एल्विश को अरेस्ट करो। एल्विश ने हालांकि अपना पक्ष भी रख दिया है, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल कि हुआ क्या। तो अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि elvish Yadav एक यूट्यूबर है, है ना, और यूट्यूबर तो है ही वो, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपनी रेपो बनाई, बिग बॉस ओटीटी तक पहुंचे, है ना, उनकी वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई और इतिहास रच दिया बंदे ने। भाई गजब का बंदा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो elvish Yadav की एक सीसीटीवी फुटेज सामने आई जिसमें वो एक elvish Yadav एक लड़के मैक्स्टर को पीट रहे हैं। तो आपको बता दूं कि यहाँ पर एल्विश का जो रियल नाम है वो है सिद्धार्थ यादव, और मैक्स्टर को पीट रहे हैं। मैक्स्टर का भी नाम कुछ और है, मैं आपको बताती हूँ, अभी थोड़ा ध्यान से मैंने देखा नहीं था कि उसका नाम क्या है, देखा तो था लेकिन हाँ, सागर, सागर ठाकुर नाम है उसका, उसके चैनल का नाम मैक्स्टर है। तो ये सीसीटीवी फुटेज आया है जिसमें एल्विश जो है घुस गए हैं और मैक्स्टर को पीट रहे हैं, और घुसते साथ ही कह रहा है बेटा भाई मारने आया हूँ, हाथ नहीं मिलाऊंगा, ठीक है। यूट्यूबर मैक्स्टर ने कहा कि एल्विश ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी है और बुरी तरह पीटा है। अब elvish Yadav की इस हरकत को गुंडागर्दी वाली हरकत बताया जा रहा है, एक्शन की मांग हो रही है और अब कर रहे हैं लोग, मांग कर रहे हैं। और वीडियो भी जब आप देखेंगे तो बिल्कुल आप देखेंगे कि एल्विश जो है बाकायदा घुसे हैं और लात वात मुंह हाथ सबसे उसकी बैंड बजा रहे हैं। काफी दिनों से बहुत ज्यादा वायरल हो रहे हैं elvish Yadav.
कहीं वो रेव पार्टी में फंसते हैं, कभी सांपों के जहर के लिए फंसे जाते हैं और अब तो भैया वो मारने मराने पे पहुँच गए हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं गुरुग्राम के रहने वाले यूट्यूबर सागर का कहना है, सागर ठाकुर मैक्सटर्न ने कहा है कि elvish Yadav ने उन्हें बुरी तरह मारा, पीटा, गालियाँ दी और जान से मारने की धमकी दी है। मैक्सटर्न ने सबूत के तौर पर elvish Yadav से लड़ाई का सीसीटीवी फुटेज भी शेयर किया है। एल्विश अपने साथ 8 से 10 लड़कों को लेकर मैक्सटर्न के पास पहुँचते हैं, उन्हें बुरी तरह पीटते हैं। मैक्सटर्न के मुँह पर चोट आई है। वीडियो में दिखाई दे रहा है कि रियल में एल्विश ने उन्हें पीटा है। उनके खिलाफ अब ट्रोलिंग का मामला दर्ज हो चुका है। एल्विश बहुत ही नॉर्मल कैजुअल चप्पल में उसके पास आ रहे हैं, आप ये सोचो, और हाय हेलो ना करके उसने सीधे उसको आके पीटना शुरू कर दिया। विवाद कहाँ से शुरू हुआ? दरअसल विवाद यहाँ से शुरू हुआ कि elvish Yadav और मुनव्वर फारूकी एक साथ क्रिकेट के मैदान पर दिखाई दिए, ठीक है। इन दोनों को एक साथ देखकर ठाकुर ने, यानी सागर ठाकुर यानी मैक्सटर्नन ने इनका, इनकी खिंचाई शुरू कर दिया, कह दीजिए इनको ट्रोल करना शुरू कर दिया या इनके ऊपर वीडियोस बनाने शुरू कर दिए। अब मैक्सटर्नन, मैक्सटर्न की जो आ, मतलब जो ट्रोलिंग थी, मजाक था, उससे भड़क गए elvish Yadav. यही नहीं, और यूजर्स ने यहाँ पर एल्विश की बहुत ज़्यादा बुराई की है। वो खुद को राम भक्त सनातनी बताते हैं, लेकिन वो मुनव्वर के साथ घूम रहे हैं। उन्होंने कई बार हिंदुओं का अपमान किया है, ऐसा कहना है इन लोगों का। अब भाई ये सब बातें हुई हैं यहाँ पर, तो इस सब बातों का जवाब देने के लिए एल्विश पहुँचे थे। उन्होंने सागर यानी मैक्सटर्न को मारा और मैक्सटर्न का भी दावा है कि उसने, एल्विश ने 8 से 10 लोगों के साथ उसके जगह पे आकर उसको मारा, जान से मारने की धमकी दी, पीटा है। और वीडियो में वो कह रहे हैं भाई साहब जान से मारने की धमकी दी गई है, मैं अकेला था लेकिन एल्विश अपने साथ 8 से 10 बंदे लेकर आए थे, तो मैं इसका वीडियो सुबह डालता हूँ, आप अच्छे से देखना। और हमारे पास सारी रिकॉर्डिंग है, क्या हुआ कैसे हुआ, और मुझे होंठ पर चोट आई है। ये बात तो ये सागर यहाँ पर अपने एक छोटे से वीडियो में ट्विटर पर शेयर किया, उस पर ये बोल रहा है वो। अब एल्विश की मारते हुए की जो फोटो, तस्वीरें, वीडियो सामने आई है, उसको लेकर लोगों का कहना ये है कि एल्विश को शर्म आनी चाहिए और एल्विश के खिलाफ अब ए, मतलब ए, एक्शन हो जाना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। फुल कलेश, YouTuber elvish Yadav and real Maxtern yesterday last night with audio. घर का कलेश नाम का एक इंस्टा ट्विटर पेज है, उस पर ये वीडियो शेयर किया गया, जिसमें मुझे लगता है ये ना कोई शॉप ही है, शॉप ही है ये। आ, मुझे लगता है ये लड़का शायद शॉप चलाता है, कपड़ों की कोई शॉप चलाता है, उसमें ये घुस कर आए थे। और यहाँ पर यहाँ पर पूरी तरह से उन्होंने आकर मारने की शुरुआत कर दी थी। हालाँकि इस वीडियो पर अब Elvish Yadav का रिएक्शन आ गया है और मैक्सटर्न ने Elvish Yadav का एक वीडियो शेयर किया जिसमें एल्विश कहते हैं कि हर आदमी दोगला है, बस अपने काम से काम रख। अब यहाँ पर मुनव्वर को लेकर, मुनव्वर के साथ क्रिकेट को लेकर Elvish Yadav पर जो इल्ज़ाम लगे हैं, ऐसा लग रहा है कि एल्विश इसी से गुस्सा हुए हैं और एल्विश ने जाकर मैक्सटर्न की खिंचाई कर दी है। मैक्सटर्न का कहना है कि मैक्सटर्न का कहना यह है कि वो अकेला था और दस लोग कमरे में घुसते हैं और उसकी पिटाई करते हैं और वो खुद समझ नहीं पाता कि आखिर हुआ क्या। ऐसे में डिमांड की जा रही है कि एल्विश को अरेस्ट हो जाना चाहिए। अब बता दें आपको कि बिग बॉस विनर है, रहे हैं। दिल्ली को, दिल्ली के यूट्यूबर को गुरुग्राम बुलाया उन्होंने और मारने की धमकी दी। अच्छा, जान से मारने की धमकी दी है उन्होंने। हरियाणा के रहने वाले हैं इस समय यूट्यूबर Elvish Yadav और काफ़ी ज़्यादा घट मतलब घिरे हुए हैं, ठीक है। एल्विश ने यह भी कहा है कि तेरे माँ बाप को जिंदा जला दूँगा। एल्विश बोले ये सुनकर उसे पीटा। एल्विश ने इस बात को सुनकर पीटा है। अब बाकी क्या है चलिए बताते हैं और बताते हैं आपको। इस समय Elvish Yadav पूरी तरह से पूरे दुनिया में ट्रोल हो रहे हैं। ऐसा कोई नहीं है जो एल्विश के खिलाफ नहीं है। हालाँकि हर तरफ से उन्हें खरी खोटी सुनाई जा रही है, लेकिन एल्विश ने कहा है कि वो अपने बात कहेंगे। तो ये यहाँ पर एल्विश ने अपने दिल की बात भी कह दी है। यानी एल्विश का भी एक वीडियो ऐसा है जो सामने आ चुका है जिसमें एल्विश ने ये बताया है कि आखिर उन्होंने सागर को क्यों पीटा है। जी हाँ, तो मैक्सटर्न यानी सागर ठाकुर के इल्ज़ाम के बाद अब एल्विश सामने आए हैं। एल्विश को जो ट्रोल किया जा रहा है, अब उनके ऊपर मैक्सटर्न ने गुरुग्राम थाने में एफआईआर भी दर्ज करा दी है। Elvish Yadav अब अपना पक्ष रखने के लिए एज अ वीडियो सामने आए हैं। एल्विश ने क्या कहा है? एल्विश ने कहा कि इस समय मुझे दुनिया भर में ट्रोल किया जा रहा है, लोग मेरे खिलाफ हैं, एक तरफ उन्हें खरी खोटी सुनाई जा रही है, तो अब वो अपनी तरफ का मामला बताएँगे। एक साइड को सुनकर आप किसी भी चीज़ पर फैसला ना करें। उन्होंने कहा कि मुझे लेकर सारी वीडियोस वायरल हो रही हैं, काफ़ी वीडियो हैं, उसमें दिख रहा है कि मैंने हाथ उठाया, मारा पीटा। एक वीडियो में मैक्सटर्न मुझे कह रहा है कि ये गुंडा है, मुझे मारने की कोशिश कर रहा है। इसी बेसिस पर जनता ने एल्विश को मुजरिम करार दिया है कि एल्विश तो गुंडा है, एल्विश तो बदमाश है, लेकिन ऐसा नहीं है, जो दिख रहा है वो नहीं है, एक पॉलिटिकल सपोर्ट है उसको। ये सारी बातें एल्विश ने एक एक करके यहाँ पर क्लियर की हैं।
एलविश का कहना यह है कि आपने एक साइड की स्टोरी सुनी है तो दूसरी की स्टोरी सुनाने का आपको हक है और मुझे सुनाने का हक है। जो लोग विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं, जो लोग मेरे खिलाफ जाकर आवाज उठा रहे हैं, ये तो उनकी पुरानी आदत है। ये मैं 2020 से झेल रहा हूँ कि लोग लेफ्ट लॉबी में इकट्ठे हो जाते हैं, चलो ठीक है साइड, मेरे साइड की स्टोरी सुनो भाई। अब उसका ट्विटर खोलना, अब मैं बिग बॉस में जब गया था 8 महीने हो गए हैं, 8 महीने से आप देखना मैं क्या कर रहा हूँ मैक्सटर्न के साथ और मैक्सटर्न मेरे साथ। उसका हर ट्वीट मेरे खिलाफ होगा, मुझे पोक करते हुए मिलेगा, सारी चीजें आपको ऐसी लगेंगी। अब आपको लग रहा है कि पूरी स्टोरी सुननी है, चलिए हम आपको सुनाएंगे पूरी स्टोरी। ये कहना है एलविश का। ये उसका कहना यह है कि बीच बीच में कभी कभी उनकी मुलाकात उस लड़के से होती थी, तब उन्होंने सोचा कि ये फैंस को गवार क्यों कहता है। मैक्सटर्न एलविश के फैंस को गवार कहता था, उन्हें खराब कहता था। तो एलविश ने बताया कि उससे कॉल पर बात करना चाहते थे, लेकिन मैक्सटर्न ने उन्हें गुरुग्राम में मिलने को बुलाया। अब एलविश ने बताया कि मिलने के दौरान बातचीत को लेकर उसने कहा कि मैं तुझे और तेरे परिवार को जिंदा जला दूंगा। इसके बाद मैक्सटर्न से नाराज हो गए और उन्होंने जब लोकेशन मांगी तो वो मिलने के लिए स्टोर पर पहुंचे। वहां कैमरा सेटअप लगा हुआ था, इवन माइक भी लगाया गया था। वो अकेला नहीं था, वो 4 लोग थे मैक्सटर्न। एलविश ने पूरी वीडियो में ये बात बोली है, ठीक है। आ, सागर ठाकुर ने बताया था कि एलविश के फैंस उसके पीछे पड़े हैं। उन्होंने कहा कि elvishyadav की सोच का पर्दाफाश करने के बाद से कई फैन मेरे पीछे पड़े हैं, मुझे ट्रोल करते हैं, मुझ पर फिजिकली हमला हो चुका है, मुझे कई बार ऑनलाइन धमकाया गया है। सागर ठाकुर का ये कहना है। <coughs> सागर का ये भी कहना है कि एलविश और उनके बीच बात तब बिगड़ी जब वो यूट्यूबर में जो थे, यानी एलविश you big boss का हिस्सा थे। ये दुश्मनी तब से चली आ रही है। लेकिन जब मैंने मल्हान को सपोर्ट शुरू कर दिया तब उसकी ये जो बात थी वो एलविश को और उसके फैंस को अच्छी नहीं लगी। और इसके बाद यादव के चैलेंज के बाद मेरा मकसद था लोगों को ये दिखाना कि उसके फैंस कितने गलत हैं। सागर का कहना है कि उन्होंने इसको रिकॉर्ड किया है क्योंकि एलविश के साथी भी तो उसे रिकॉर्ड कर रहे थे, अगर वो इसे डिलीट कर देते तो हमारे पास सबूत होता। अब हरियाणा पुलिस इस मामले को प्राइवेट रखना चाहती है और जब एफआईआर दर्ज करवाने गए तो मुझसे भी यही कहा गया कि इसे प्राइवेट रखो। तब मैंने फैसला किया कि मैं पब्लिक को बताऊंगा। मेरे मेडिकल टेस्ट ठीक से नहीं किया गया क्योंकि वो लोग एलविश को बचा रहे हैं। दरअसल हुआ क्या दोस्तों, elvishyadav अभी कुछ दिनों पहले सचिन तेंदुलकर, मुनव्वर फारूकी और कुछ सेलिब्रिटीज के बीच, जिसमें अक्षय कुमार भी थे, क्रिकेट खेलते देखे गए। वहां मुनव्वर भी मौजूद थे।
मुनव्वर के बीच में काफी वक्त से मुनव्वर की और एलविश की दुश्मनी चल रही थी, लेकिन मैच के वक्त Elvish Yadav और मुनव्वर को एक साथ देखा गया। वो दोनों गले भी लग रहे थे, दोनों के फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे थे। इसके बाद से Elvish Yadav ट्रोल हो गए। मुनव्वर के साथ एलविश की फोटो को देखकर कुछ फैंस को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने सागर और सागर ने भी Elvish Yadav और मुनव्वर के साथ खींचा हुआ एक फोटो ट्वीट किया और एक वीडियो शेयर किया और उसमें एलविश को दोगला कह दिया। सागर के पोस्ट पर एलविश ने जवाब दिया कि भाई तू दिल्ली में रहता है, सोचा याद दिला दूं। इसके बाद सागर और एलविश के बीच सोशल मीडिया पर कई बार तू तू मैं मैं बहस लड़ाई देखी गई। व्हाट्सएप पे गर्मा गर्मी हुई, फिर दोनों की मीटिंग फिक्स हुई, दोनों की मुलाकात होती है गुरुग्राम के एक मॉल के एक स्टोर में और वहां पर ही सागर के साथ Elvish Yadav हाथापाई कर देते हैं। और यहाँ पर सागर ने इल्जाम लगा दिया कि वो 8 से 10 गुंडों को लेकर आया था, सभी नशे में थे और ठाकुर को मारा सबने, अ, खासतौर पर एलविश ने, और एलविश ने ठाकुर की रीढ़ की हड्डी तोड़ने की कोशिश की और जाते जाते जान से मार देने की धमकी दी। तो ये है पूरा मामला। अब यहाँ पर एलविश भी अपनी सफाई दे रहे हैं और सागर भी अपनी सफाई दे रहा है, लेकिन सच्चाई तो ये है दोस्तों कि ये कहीं ना कहीं ईगो का गेम है, कहीं ना कहीं फेमस होने का गेम है। आपको क्या लगता है, फेमस होने के लिए लोग दूसरे को डिफेम करते हैं, ये गेम है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? अपनी राय दीजिए, क्या लगता है आपको बताइए, कमेंट्स जरूर कीजिए। धन्यवाद।